क्या होता है FWD, Front Wheel Drive, RWD, Rear Wheel Drive, 4WD, 4WD and AWD, All Wheel Drive तो आज मैं इसी टॉपिक पर बात करने वाला हूँ कि यह सारे जो पावर ट्रेंज है, ड्राइविंग ट्रेंज है, यह सारी चीजे पोती क्या है और गाड़ी का कौन सा विल जूनता है, और गाड़ी को आगे एक यह लेकर जाता है So, Welcome back to the channel, everyone, this is Prakash Mahant and you are watching PM's Motography तो आज का वीडियो अगर आपकी किसी गाम आता है, तो मैरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजीगा अगर हम नए है मेरे चैनल पर तब दो सब्सक्राइब करना नहीं लगेगा, क्योंकि सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना हमता है तो अगर आज का वीडियो आप इसी काम आता है, तो मैरे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजीगा और मुझे इस्टाइब पर फॉलो करना ना भूले, मैं वहाँ बर भी आटो मोबिल के अपडेट्स देता रहता हूं तो मुझे इस्टाइब पर फॉलो करें, सर्च करें प्रकाश महाद तो चेलिए करते हैं, आज का वीडियो स्टाट तो आज का जो टॉपिक है वो है गाड़ी के पावर ट्रेंस पे बदलब की जो कार है उनको कौन से चक्का गुमता है अब ऐसा तो है नहीं कि हर गाड़ी में चारो चक्के गुम के गाड़ी को आगे बढ़ाता है तो पहले शुरुबात करते हैं FWD से तो FWD होता है Front Wheel Drive तो इसके नाम से ही समझ आ रहे है कि जो गाड़ी है उसका सामने पाईय जो है वो घूम कर गाड़ी को आगे बढ़ाता है Front Wheel Drive तो इसमें सिंपल सा मेकेनिजम होता है एक इंजन होता है फिर क्लच होता है फिर Gearbox होता है उसके बाद वो Gearbox के बाद डारेक्ट वो विल्स में connect होता है तुरू differential की मदद से वो चक्कों में connect होता है और गाड़ी को गुमाता है अब बात करते हैं RWD की Rear Wheel Drive तो इसमें भ इंजन है फिर क्लच है फिर Gearbox है उसके बाद डिफ्रेंशल है जो गाड़ी के Rear Wheels को घुमाता है तो यह होगी अब बात करते हैं 4WD की 4WD कहा जाता है आपने कई सरी गाड़ियों में देखा होगा कि कुछ गाड़ियों में AWD लिखा है और कुछ गाड़ियों में 4WD लिख अब बात करते हैं 4WD की 4WD में कुछ ऐसा होता है कि आपको option मिल जाता है कि आपको गाड़ी का पिछला पाहिया घुमाना है या उसके साथी साथ आगे का पाहिया देखिए जो पिछला पाहिया है वो तो घुमेगा ही जब आप उसको अन कर दिंगे तो गाड़ी का जो चा करते हैं AWD की AllWD जो ट्रेन है इसमें आपको option नहीं मिलता कि आपको दो पाहिया घुमाना है या चार पाहिया इसमें एक मोट सेट रहता है जैसे कि आपकी नॉर्मल गाड़ी में रहता है FWD, RWD में कि उनमें आगे ही चक का गुमेगा या पीछे ही चक का गुमेगा वैसा इसमें आपको option नहीं मिलता AWD में AllWD में AllWD में AllWD में गाड़ी का चारो पाहिया घुमता ही है इसमें आपको दो चक की घुमाने का option नहीं मिलता AllWD में गाड़ी का चारो पाहिया घुमता है तो इसमें जो 4WD और AllWD है इसका एक जो मेकेनिजम है वह आपको पहले बतारेता हूँ तो इसमें है पहले इंजन है एक लच है फिर गेर बॉक्स है फिर डिफ्रेंशल हुआ करता था FWD, RWD में तो इसमें डिफ्रेंशल से प पावर है उसको आगे चकों में भीज देगा तो बस ट्रांसफर केस यहां पर लगाया जाता है जिस गाड़ी में चारो चक्का घुमाना होता है तो बस इसमें यही चीज़ एड होती है एक ट्रांसफर केस उसके बाद आप गाड़ी के आगे पहियों को भी घुमा सकते है तो ऐसा ही उसमें भी है एक ट्रांसफर केस लगा होता है तो आपको आपशन नहीं मिलता की आपको दो चकत बूहाना है अच्छा जासे कि मैंने पहले बताये हैं आपको समझा ही होगा तो ए क्याकूर केस लगा रहता है वो आगे पाईयों के साथ इसाथ गाड़ी के पीछ इस जो पावर ट्रेन है इस बारे में तो अगर आपको लगते हैं कि वीडियो के किस क्या में होगा तो मेरा चानल जरू सब्सक्राइब कीजिए मैं ऐसे ही आटोपोबिल से रिलेटेट वीडियो अफ्रोड करता हूँ और मुझे इंस्ट्राम पर भी फॉलो करें वहां पर भ तश्छ माहित किसरा प्रेट च्राम एट बारदा प्र चानल प्म्समूड़ों के टच जुड़ों के बिल्च लिए कि ए सब्सक्राइब मुट्स प्के प्म्समूड़ों कि क्वेशे के ऐसे आपको लाट रहां तो पर नेक्स वीडिए मैं आतु अबगदेर्ए नेक्डिय